दोस्तों, आज की वीडियो जो इंटीरियर का काम करते हैं या जो घर की construction करवा रहे हैं उनके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज मैं आपको बताने वाला हूँ टाइल्स के ऑप्शन बताऊंगा और उनका रेट भी साथ में बताता जाऊंगा कि कौन सी कंपनी की Tile लगाई है, Bathroom में कौन सी लगाएंगे, लॉबी में कौन सी, रूम्स में कौन सी, या बाहर बेरांडा में, स्टेयर्स में। तो एक ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे वीडियो में और आपको पता चलेगा Tile लेते समय क्या क्या चीज़ें ध्यान रखनी होती हैं। तो फुल पैकेज वीडियो होने वाली है, थोड़ी वीडियो लंबी है लेकिन आपको आइडिया लग जाएगा और अच्छे अच्छे दिखाऊंगा मैं ऑप्शंस भी कजारिया के, और जो टाइल्स हैं उनके रेट भी साथ में बताता जाऊंगा। तो स्टार्ट करते हैं, उससे पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन दबा लो। ऐसी वीडियोस आपको हमारे चैनल किस पे, Civil Site Visit पे ही मिलेगी और जो घर की construction करवा रहे हैं वो ज़रूर ये वीडियो देखना। स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले हम लॉबी से स्टार्ट करते हैं, जो मेन एरिया होता है हमारा, Hall बोल लो, कई जगह लॉबी बोला जाता है, Hall बोला जाता है। सामने जो नीचे Tile आप देख रहे हो ये कजारिया की Tile है और इसका जो प्राइस है वो है सिक्सटी रुपी पर स्क्वायर फीट के हिसाब से ये Tile पड़ी है। और दो बाई चार का पीस हम इसे बोलेंगे, दो बाई चार का पीस ये लगा हुआ है। और अगर हम बात करें, ये विट्रीफाइड Tile है। ये तीन चीज़ें मेन होती हैं, कंपनी कौन सी है, कितने बाई कितने का पीस है, रेट क्या है और विट्रीफाइड है या सेरेमिक है। तो ये एक कलर ऑप्शन आप रख सकते हो, वाइट क्रीम है और उसमें पैटर्न्स है। नेक्स्ट जो लॉबी के लिए मैं अगर बोलूँगा तो लॉबी के लिए ब्लैक कलर का भी, वो वाइट में आ गया, ये आ गया ब्लैक में, तो ब्लैक में भी चूज़ कर सकते हो क्योंकि ब्लैक जब लाइटिंग लगती है तो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखता है। अभी जो वीडियो में टाइल्स आप देखोगे उनकी अच्छे से सफाई नहीं हुई है क्योंकि वर्क चल रहा है, तो उसी दौरान मैंने वीडियो बना दी है। लेकिन ये पैटर्न आप चूज़ कर सकते हो। और ये जो सामने आप Tile देख रहे हो ये भी कजारिया की Tile है, विट्रीफाइड Tile है और इसका भी रेट जो है सिक्सटी फाइव रुपी पर स्क्वायर फीट के हिसाब से पड़ा हुआ है। अगर हम बात करें दो बाई चार का पीस, ये भी दो बाई चार का पीस है। और इसमें कजारिया की Tile में दो बाई चार का जो पीस रहता है, एक दिक्कत उसमें देखने को मिली है कि वो बेंड रहता है, तो वो जो पीस आता है वो थोड़ा बेंड होता है। कजारिया की Tile से मोस्टली मैंने देखा जो बड़े पीसीस आते हैं मार्बल टाइप, वो थोड़े बेंड रहते हैं। तो इनको आपको क्या करना है, ग्रूव प्रोवाइड करवाइंग करवाना है। तीन से चार एम एम का ग्रूव आपको रखना ही रखना है। अगर तीन से चार एम एम का ग्रूव रखते हो तो जो बेंड होता है वो काफ़ी हल्का देखने को मिलता है। तो ये चीज़ होती है। तो इन टाइल्स के ऑप्शन ले सकते हो लॉबी के लिए। आगे बढ़ते हैं हम रूम की तरफ। तो ये जो Tile आप देख रहे हो वुडन पैटर्न में, ये प्लैंक्स आते हैं, मतलब फुट बाय ये तीन फुट का आता है, एक बाय तीन का ये पीस होता है, मतलब एक मीटर लंबा होता है और दो सौ तीस एम एम ये चौड़ा होता है। ये वुडन पैटर्न आप एक रूम के लिए चूज़ कर सकते हो, ये सामने भी आप देख रहे हो। तो इसमें एक चीज़ आपको देखने को मिलेगी, ये जो Tile रहती है मोस्टली सेरेमिक की Tile है, बरमोरा कंपनी की ये Tile है और ये चालीस रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से आपको पड़ेगी और एक अच्छा पैटर्न बन जाता है, वुडन लुक एक देता है। लेकिन ये सेरेमिक Tile है, लगानी नहीं चाहिए, लेकिन अच्छी है, नीचे आप यूज़ कर सकते हो। इसमें आपको विट्रीफाइड भी मिल जाएगी, लेकिन ये जो सामने आप Tile देख रहे हो ये सेरेमिक Tile यूज़ की गई है और एक ग्लॉसी लुक देती है। जब लाइट इस पर पड़ेगी तो काफ़ी अच्छी देखने को आपको मिलेगी। और इसमें पैटर्न्स काफ़ी ज़्यादा बना सकते हो कटिंग करके। देखो एक आपने देखा पूरा प्लैंक लगाया गया था, लेकिन यहाँ पे आ, मतलब एक अल्टरनेट प्लैंक के हिसाब से बनाया गया। ये आप एक किसी ड्राइंग रूम या लिविंग रूम के लिए ये ऑप्शन रख सकते हो। अगला रूम ऑप्शन मैं आपको देता हूँ, ये विट्रीफाइड Tile है, मार्बल लुक में है। ये जो कंपनी है कजारिया कंपनी की ये Tile रहने वाली है और इसका प्राइस जो है सिक्सटी फोर रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से पड़ा हुआ है और दो बाई चार का ये पीस है। और इसकी अगर हम प्राइस जैसे मैंने बता दिया, लेकिन इसमें जो बेंड की दिक्कत रहती है, इसलिए यहाँ आप सामने देख रहे हो ग्रूव प्रोवाइड किया है, तीन एम एम का ग्रूव प्रोवाइड किया है और एक ग्लॉसी लुक देते हैं। एक चीज़ इसमें ध्यान रखना, जब भी आप पैटर्न वाइज Tile बाय करते हो, जैसे ये पैटर्न है, इसमें ए बी सेक्शंस होती हैं। ये सिर्फ ए सेक्शन लिखी है, ये गलती हुई है क्योंकि बी सेक्शन लाई नहीं थी तो तभी ए सेक्शन सिर्फ लगाए, तो इसी हिसाब से ये पैटर्न बना है। नहीं तो आपने मार्बल में देखा होगा ऐसे एक शेप सी बनती है, वो किस हिसाब से बनती है, टाइल्स में भी पॉसिबल होती है, लेकिन अगर Tile में आप क्या करोगे, इनमें ए बी सेक्शन होती है, हमेशा ध्यान रखना जब भी Tile बाय करोगे ए बी सेक्शन ज़रूर देख लेना। और ये चीज़ है, ये इसको भी आप एक रूम के लिए ऑप्शन रख सकते हो, आप लिविंग ड्राइंग या मास्टर Bedroom के लिए ये Tile का ऑप्शन रख सकते हो। नेक्स्ट जो है एक आप रूम के लिए और ऑप्शन आपके लिए वुडन में है, लेकिन ये पैटर्न थोड़ा अलग है। इस वुडन का ये दो बाई दो का पीस है और इसका जो प्राइस पड़ा है वो पड़ा है बयालीस रुपये, फोर्टी टू रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से इसका प्राइस पड़ा है। और एक वुडन पैटर्न है, अलग सा यूनिक सा आपको दिख रहा होगा। और कंपनी ये कजारिया ही है, कजारिया कंपनी का है। और इसमें अगर हम बात करें ग्रुप देना, अगर आप चाहते हो ग्रुप देना तो दे भी सकते हो, लेकिन इसमें इतना ज़रूरी नहीं है कि आप ग्रुप प्रोवाइड कराओ। दो बाई दो, दो का जो पीस होता है वो इतना ज़्यादा वेंड नहीं होता है, लेकिन अगर आप ग्रुप देना चाहते हो, लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना, जो पैटर्न वाइज Tile होती हैं उसमें अगर ग्रुप दोगे तो वो थोड़ी अजीब सी दिखती हैं, देखने में अच्छी नहीं लगती हैं। तो आप इसको भी एक रूम का ऑप्शन रख सकते हो, काफ़ी अच्छी Tile देखने में ये लग रही है। नेक्स्ट अगर मैं आपको Bathroom का भी दिखा दूं, क्योंकि चार Bathroom की मैं Tile दिखाने वाला हूं आपको। एक पैटर्न आप इस पैटर्न के साथ भी जा सकते हो जिसमें अल्टरनेट रहता है, मतलब तीन टाइप का पैटर्न आपको देखने को मिलेगा, बीच में कुछ अच्छा होगा और ऊपर नीचे मतलब प्लेन पैटर्न रहेगा। तो इन पैटर्न्स के साथ भी आप जा सकते हो। एक तो ऑप्शन होता है आप Bathroom का आपको कि ऊपर तक Tile लगा सकते हो, मतलब रूफ टॉप तक। एक तो आप सात फीट तक भी लगा सकते हो, आप पे डिपेंड होता है। ऊपर तक लगाओ तो थोड़ा ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखता है, लेकिन थोड़ा उसमें खर्चा ज़्यादा होगा। अगर हम बात करते हैं Flooring इसकी, आप देख रहे हो एक वाइटिश लुक में है और ऊपर पैटर्न देखने को मिल रहा है आपको। तो ये भी जो Tile है ये बरमोरा कंपनी की है। अगर हम बात करें इसका, ये सेरेमिक Tile है और ये हमारी सैंतीस रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से आपको मिल जाएगी। काफ़ी अच्छी Tile देखने को मिलती है। नेक्स्ट Bathroom की अगर हम बात करते हैं इसमें भी आप देख रहे हो एक ब्लैकिश कलर की है Tile प्रोवाइड की गई है। तो ये जो कंपनी कजारिया कंपनी की Tile है और ये पड़ी है forty rupee forty two rupee पर स्क्वायर फीट के हिसाब से। और इसका जो जो पीस है, अगर हम बात करें एक बाई दो का पीस है, मतलब एक अच्छा लुक आपको देगा जब इसमें जब फिटिंग लाइट फिटिंग हो जाएगी। और मैं थोड़ा अभी अगर मैं बात करूं Tile थोड़ी डल सी दिख रही है क्योंकि अभी वर्क चल रहा है तो डस्ट के कारण आपको ये Tile डल दिख रही होंगी, लेकिन आप इन पैटर्न्स के साथ जा सकते हो, एक ऑप्शन ले सकते हो अपने लिए। आगे बढ़ते हैं हम, जो हमारा वॉश बेसिन होता है, वॉश बेसिन एरिया में बैक में Tile आती है। तो एक जो थ्री डी प्रिंट आजकल चला है उस पैटर्न के साथ जा सकते हो, काफ़ी अच्छी Tile आपको ये देखने को मिलेगी। तो सामने आप देख रहे हो एक मतलब एक पाम पत्तों की तरह एक शेप बनी हुई है, पीछे इसका ब्लैक कलर है और ग्रीनिश में ये पत्ते हैं, तो ये काफ़ी अच्छी लुक दे सकते हैं। और एक बाई दो का पीस ये भी है और कजारिया कंपनी का ये भी Tile आपको देखने को मिलेगी, तो इसको भी आप अपनी चॉइस में रख सकते हो। और इसका जो प्राइस पड़ा है वो पड़ा है अड़तीस रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से आपका प्राइस इसमें आपको देखने को मिलेगा। और थ्री डी में इसमें आपको काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन देखने को मिलेंगे। अगर हम बात करते हैं जो बरांडा रहता है हमारा, बाहर की जगह रहती है, तो उसमें भी आप Tile इस पैटर्न में प्रोवाइड कर सकते हो। बस एक ध्यान देना आपको, ये जो बाहर की Tile रहेगी तो एंटी स्किड प्रूफ हो। और इसमें देखो ये जो Tile है मैं आगे आपको दिखाता हूँ, इसमें पैटर्न्स बने हुए हैं कि बारिश अगर पानी रुकता भी है तो यहाँ स्लिप वगैरह देखने को आपको नहीं मिलेगी। थोड़ी डल सी आपको देखने को मिल रही होगी, लेकिन अभी इसकी वॉशिंग बाकी। अगर मैं इसके देखो पैटर्न में दिखा देता हूँ आपको, देखो आपको थोड़ा ग्रूव जैसा दिख रहा होगा, छोटे छोटे ग्रूव्स हैं ये देखो। इसमें ऐसी Tile में क्या होता है, ये आप सीढ़ी में भी लगवा सकते हो, वरांडा में लगा सकते हो, जहाँ भी आउटडोर एरिया होगा वहाँ आप इसके साथ जा सकते हो। और वहाँ पे अगर आप सिरेमिक Tile लगाते हो तो उसका कलर उड़ने का और घिसने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, तो विट्रीफाइड पॉसिबल हो तो विट्रीफाइड Tile आपको बाहर में लगवानी है। अभी हम चलते हैं stair की तरफ। तो stair में कुछ ऐसे स्टोन वाइज पैटर्न चल रहे हैं Tile में, तो इसके साथ भी आप जा सकते हो। ये काफ़ी सस्ती आपको पड़ती है, तीस रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से पड़ती है। ये कंपनी वेरेंजा कंपनी की है, मतलब एक लोकल मार्केट कंपनी की है, तो उसके साथ जा सकते हो। कलर ऑप्शन भी काफ़ी अच्छा है ग्रे के साथ। और इसी के साथ अगर आपको पैटर्न बनाना हो, मतलब जहाँ stair ख़त्म हो रही है, यहाँ वेरांडा आता है, या जो भी एरिया है, तो उसमें आप थोड़ा इसी में मिलता जुलता कलर ग्रेइश में प्रोवाइड कर सकते हो। नीचे आप Tile भी देख रहे हो, मैं दिखा देता हूँ। ये भी दो बाई चार का पीस है और इसमें अगर बात करें, ये भी कजारिया कंपनी का है और ये पड़ा है फिफ्टी फाइव रुपये पर स्क्वायर फीट। और एंटी स्किड और एंटी स्किड है ये भी, इसमें भी आपको स्लिप का डर बिल्कुल नहीं रहेगा। काफ़ी अच्छी Tile है, काफ़ी अच्छी लुक दे रही है। मैं थोड़ा आपको पैटर्न दिखा देता हूँ। और एक थोड़ा मैट फिनिश में आएगा, मतलब स्लिप आपको जल्दी इसमें नहीं लगती अगर बाई चांस इसमें पानी भी रुकता है। अगर Kitchen की मैं बात करूँ, Kitchen में कुछ ऐसा पैटर्न के साथ आप जा सकते हो। देखो वाइट और मतलब बॉक्सेस हैं वाइट और ब्लैक कलर के, तो काफ़ी अच्छा पैटर्न दिखता है। मतलब थ्री डी है ये, मतलब बाहर थोड़ा एक्सटेंड हुआ है इसका जो पीसीस है, तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा देखने को आपको मिल रहा है। मैं आपको पूरी विजिट करवा देता हूँ Kitchen की। अभी थोड़ा वर्किंग में है तो थोड़ा डल सा आपको दिखेगा, लेकिन काफ़ी ज़्यादा अच्छा कलर ये देखने को मिल रहा है। तो आप भी इसके साथ जा सकते हो, मतलब ऊपर वॉल में Tile आप तीन फीट भी कर सकते हो, ऊपर तक कर सकते हो, बाकी नीचे आपका ग्रेनाइट आ जाएगा, उसी में फिक्सिंग हमारी हो जाएगी। ये तो यहाँ तक क्लियर हो गया। अभी थोड़ी टाइल्स का मैं ऑप्शन दिखाता हूँ, आगे दो Bathroom और है। ये आप ए Tile का ये जो कलर आप देख रहे हो काफ़ी अच्छी Tile लगती है। ये ए फुट बाय दो का आता है, एक बाय दो का पीस रहता है ये, तो इसमें भी ऑप्शन रख सकते हो। वुडन में आपको मैं बताऊँ, बाहर के एरिया में अगर आपको करना है तो वो भी आप ऑप्शन रख सकते हो किसी रूम, ये क्योंकि ये वॉल Tile है तो वॉल Tile आप बाहर में भी, ये देखो ये इसकी लुक, ये भी काफ़ी अच्छा पैटर्न आता है। दो सौ तीस बाय सात सौ एम एम, मतलब एक पैटर्न आता है दो सौ तीस बाय एक, एक मीटर का भी ये आपको देखने को मिलेगा। मतलब आप colour wise pattern wise choose कर सकते हो, जैसा आपके घर में अच्छा लगेगा उसी हिसाब से आप चूज़ कर सकते हो। बस मैं आपको पैटर्न था, लेकिन इसमें आप ग्रूव प्रोवाइड करवाओगे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिख रहा है। देखो दो एम एम का ग्रूव यहाँ प्रोवाइड किया है तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा देखने को वो मिल रहा है। तो नेक्स्ट हम चलते हैं Bathroom का एक दे सक दे देता हूँ मैं आपको एक tile option, जो मैंने कहा था कि हम वॉल के ऊपर तक भी ले जा सकते हैं। तो सामने आप ये ऑप्शन देख रहे हो, ये भी जो पीस है ये भी आपका 230 बाय एक मीटर का पीस रहने वाला है, मतलब एक बाय तीन का पीस आप इसको बोल सकते हो। और काफ़ी अच्छा ये वुडन में आपको देखने को मिल रहा है। कहाँ पे ये bathroom tile है और ये ऊपर तक आप ये नीचे आप Flooring में भी देख सकते हो, जो पीस लगा है एक बाई एक का पीस वो वहाँ प्रोवाइड किया गया। अभी हम चलते हैं नेक्स्ट Bathroom की तरफ। जो Tile प्रोवाइड की है काफ़ी ज़्यादा अच्छी मेरे को वो देखने में लग रही है, क्योंकि उसका जो लुक का काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव सा है। आप देख सकते हो छोटे छोटे पैटर्न्स इसमें बने हुए हैं और नीचे जो Tile है मतलब Flooring में, Flooring में भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी पैटर्न उसमें लगा हुआ है। तो इसको भी एक ऑप्शन आप रख सकते हो, क्योंकि इसमें पैटर्न वाइज पूरा बनाया गया है, तो ये भी आपके लिए एक Bathroom ऑप्शन रह सकता है। तो I hope आपको आइडिया लग गया होगा कि कैसी कैसी टाइल्स आप प्रोवाइड करवा सकते हो कजारिया की या कौन सी बरमोरा कंपनी की। तो ऐसी हमारी प्लेलिस्ट बनी हुई है Tile पे, वो भी वीडियोस देख सकते हो, काफ़ी चीज़ें हैं उसमें। तो ऐसी वीडियोस आते रहेंगी, बस आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। Thank you guys, thank you so much.